हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT के बाजार पर। दोस्तों, Doms इंडस्ट्रीज के साथ साथ आज india shelter के आईपीओ का भी अलॉटमेंट है। काफ़ी सारे नए इन्वेस्टर्स कंफ्यूज हो रहे हैं, क्या इसका भी अलॉटमेंट उस पर लिंक इन टाइम पर आएगा या फिर डिफरेंट website है। तो बता दूं, डिफरेंट website पर इस आईपीओ का अलॉटमेंट आएगा, उस website पर आगे बात करेंगे, पूरा ट्यूटोरियल आपको बताऊंगा कैसे आपको चेक करना है। प्लस दोस्तों, डेबिट के एसएमएस पर काफ़ी ज़्यादा क्वेरीज आ रही है, डेबिट के एसएमएस आना शुरू हुए हैं या नहीं हुए, सारे डाउट्स क्लियर होंगे इस वीडियो में। तो बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, india shelter की अगर बात करें तो इसका अलॉटमेंट के फिन टेक्नोलॉजीज़ की website पर आउट होगा। और बता दूं, अब तक का डेटा यही बता रहा है कि आज रात तक अपने को अलॉटमेंट आता हुआ देखने को मिल जाएगा, क्योंकि प्रीवियसली जितने भी ऐसे ऐसे आईपीओज रहे हैं उनका अलॉटमेंट इसी टाइम पर रात में आता हुआ देखने को मिलता है। और टा-, टाइम की अगर बात करें तो रात को 8 बजे से 10 बजे के बीच में बेसिकली अलॉटमेंट के डेबिट के एसएमएस आना शुरू हो जाएंगे और मोस्ट प्रोबेबली 11 से 12 के बीच में अपने को website पर अलॉटमेंट शो होने लग जाएगा। एज सच ज़्यादा सब्सक्रिप्शन भी नहीं था इस आईपीओ में, लेकिन डेफिनेटली इसी टाइम के बीच में अपने को अलॉटमेंट आज के दिन मालूम पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो अभी जो लोग चेक कर रहे हैं डेफिनेटली वो चेक ना करें, क्योंकि अभी आई थिंक सो अलॉटमेंट नहीं आता हुआ देखने को मिलेगा। रात तक ही फाइनलाइजेशन या फिर अपन कहें बेसिस ऑफ अलॉटमेंट पूरा होता हुआ देखने को मिलेगा। अब ट्यूटोरियल की अगर बात कर ले, उससे पहले आप सब्सक्रिप्शन देख लीजिए। 39 टाइम्स आईपीओ भरा था और टोटल मिलाकर 9 टाइम्स रिटेल पोर्शन भरा था। पहले भी हम बात कर चुके हैं, हर 9 इन्वेस्टर्स में से किसी एक इन्वेस्टर को यह आईपीओ मिलता हुआ देखने को मिलेगा। अब अगर बात करें यहाँ पर रिफंड्स की, तो 19 तारीख को रिफंड है, 20 तारीख को आपको लिस्टिंग होती हुई देखने को मिल जाएगी इस आईपीओ की। एंड डेफिनेटली नहीं भी मिलेगा तो मायूस ना होइएगा, क्योंकि अभी मोती सन्स आईपीओ है, मुथूट आईपीओ है, सूरज ईस्टेट आईपीओ है, उसके बाद भी काफ़ी अच्छे अच्छे आईपीओ अभी ऑन गोइंग है। अब बात कर लेते हैं प्रोसेस की। तो सिंपल है, के फिनटेक allotment status सर्च करना है आपको गूगल पर, पहली लिंक आएगी उस पर क्लिक करना है। एंड इस लिंक पर अगर आप देखेंगे तो मैंने अभी चेक कर लिया है, यहाँ पर अपकमिंग अलॉटमेंट दिखा रहा है, जो कि डेफिनेटली दोस्तों india shelter finance corporation का है। दैट मीन्स अभी तक अलॉटमेंट कंफर्मेशन नहीं होता हुआ देखने को मिला है। डेबिट के जिसके भी एसएमएस आ रहे हैं, डेफिनेटली ऐसा कुछ प्रोसेस अभी तक शुरू नहीं हुई है। जब भी अलॉटमेंट हो जाएगा तो ये जो अपकमिंग से डायरेक्ट रिसेंट में घुस जाएगा। एंड डेफिनेटली कैसे चेक कर रहे हैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिंक्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे, link 1, link 2, link 3, link 4, link 5, कोई से भी लिंक पर क्लिक करेंगे एंड ऐसा कुछ इंटरफेस ओपन होगा जहां पर आपको अपना आईपीओ सेलेक्ट करना है ड्रॉप डाउन पर जाने के बाद। उसके बाद दोस्तों आपको अपना पैन नंबर सेलेक्ट करना है, उसके बाद अपने को कैप्चा डालना है और सबमिट पर क्लिक कर देना है। बता दूं ड्रॉप डाउन पर मैं भी गया, अभी तक वहां पर एक्सेंट माइक्रोसेल और ग्राफिडास लिमिटेड का ही आईपीओ दिखा रहा है। डेफिनेटली अभी तक india shelter का अलॉटमेंट नहीं आया है, तो जो लोग डेबिट का एसएमएस बोल रहे हैं डेफिनेटली ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी तक डेबिट का एसएमएस आया नहीं है दोस्तों किसी के भी, क्योंकि आप देख सकते हैं अपकमिंग अलॉटमेंट में ये शो कर रहा है। एंड रही बात करंट ग्रे मार्केट की, तो वन सिक्सटी थ्री रुपीज चित्तौड़गढ़ की website पर एंड चाणक्य की website पर एक सौ अड़सठ रुपये का ग्रे मार्केट चल रहा है। अब अदर मेथड्स की अगर बात करें दोस्तों तो फ्रेंड्स वो तो रजिस्ट्रार का मेथड हो गया, जेन्युइन मेथड। अब इस मेथड की अगर बात करें तो ये है दोस्तों डेबिट और क्रेडिट चेक करते रहना। दोस्तों आप अपने एसएमएस ज़रूर चेक करते रहिएगा या फिर आप अपना बैंक बैलेंस चेक कर सकते हैं। अगर आपके बैंक में पैसे आ गए दैट मीन्स आपको रिफंड मिल चुका है, आपको अलॉटमेंट नहीं मिला है, सॉरी टू से। लेकिन अगर आप जाएंगे अपने नेट बैंकिंग या फिर यूपीआई के थ्रू, वहां पर अगर मैंडेट सक्सेसफुल दिखा रहा है, फंड्स डेबिटेड दिखा रहा है, दैट मीन्स दोस्तों आपको अलॉटमेंट लग चुका है। तो डेबिट अगर हो गया दैट मीन्स अलॉटमेंट लग चुका है, क्रेडिट अगर हुआ है दैट मीन्स अलॉटमेंट नहीं लगा है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। प्लस दोस्तों आप अपने एसएमएस जरूर चेक करते रहिएगा, क्योंकि के फिनटेक क्या है, अलॉटमेंट हो चाहे नॉन अलॉटमेंट हो, दोनों को दोस्तों एसएमएस सेंड करता हुआ देखने को मिलता है। और डेफिनेटली अगर आपके अलॉटमेंट का एसएमएस आ गया तो कंफर्मेशन मिल चुका है, आपको अलॉटमेंट मिल चुका है। प्लस मेल्स भी आप चेक कर सकते हो क्योंकि मेल भी कई बार आते हुए देखने को मिलते हैं। तो इन सब मेथड्स के थ्रू अपना अलॉटमेंट आसानी से चेक कर सकते हैं। एक बार फिर बता दूं, रात को 8 से 10 बजे के बीच में कंफर्मेशन होगा और मोस्ट प्रोबेबली 11 बजे तक अपने को website चलती हुई देखने को मिल जाएगी। तो थैंक यू वाचिंग दिस वीडियो.